नमस्कार दोस्तों, आज हम सुनेंगे Munshi Premchand के द्वारा लिखी कहानी होली का प्रसाद। चलिए दोस्तों, कहानी शुरू करते हैं। मैकूलाल अमरकांत के घर शतरंज खेलने आए तो देखा वो कहीं बाहर जाने की तैयारी कर रहे हैं। पूछा, कहीं बाहर की तैयारी कर रहे हो क्या भाई? फुर्सत हो तो आओ, आज दो चार बाजियां हो जाएं। अमरकांत ने संदूक में आईना कंघी रखते हुए कहा, नहीं भाई, आज तो बिल्कुल फुर्सत नहीं, कल जरा ससुराल जा रहा हूँ, सामान बामान ठीक कर रहा हूँ। मैकू, तो आज ही से तैयारी क्यों करने लगे? चार कदम तो है, शायद पहली बार जा रहे हो। अमरकांत, हाँ यार, अभी तक एक बार भी नहीं गया। मेरी इच्छा तो अभी भी जाने को न थी, पर ससुर जी आग्रह कर रहे हैं, इसलिए जाना पड़ रहा है। मैकू, तो कल शाम को उठना और चल देना, आधे घंटे में तो पहुंच जाओगे। अमर, मेरे हृदय में तो अभी से जाने कैसी धड़कन हो रही है। अभी तक तो कल्पना में पत्नी मिलन का आनंद लेता था, अब वो कल्पना प्रत्यक्ष हुई जाती है। कल्पना सुंदर होती है, प्रत्यक्ष क्या होगा कौन जाने। मैकू, तो कोई सौगात ले ली, खाली हाथ न जाना, नहीं मुंह भी सीधा ना होगा। अमरकांत ने कोई सौगात न ली थी, इस कला में अभी अभ्यस्त न हुए थे। मैकू बोला, तो अब ले लो, भले आदमी, पहली बार जा रहे हो, भला वो दिल में क्या कहेंगी। अमर, तो क्या चीज़ ले आऊं, मुझे तो इसका ख्याल ही नहीं आया। कोई ऐसी चीज़ बताओ जो कम खर्च और वाला नशीन हो, क्योंकि घर भी रुपये भेजने हैं, दादा ने रुपये मांगे हैं। मैकू माँ बाप से अलग रहता था, व्यंग करके बोला, जब दादा ने रुपये मांगे हैं तो भला कैसे टाल सकते हो? दादा का रुपये मांगना कोई मामूली बात तो नहीं। अमरकांत ने व्यंग ना समझकर कहा, हाँ, इसी वजह से तो मैंने होली के लिए कपड़े भी नहीं बनवाए, मगर जब कोई सौगात ले जाना भी जरूरी हो तो कुछ ना कुछ लेना ही पड़ेगा। हल्के दामों की कोई चीज़ बतलाओ। दोनों मित्रों में विचार विनिमय होने लगा। विषय बड़े ही महत्व का था। उसी आधार पर भावी दाम्पत्य जीवन सुखमय या इसके प्रतिकूल हो सकता था। पहले दिन बिल्ली को मारना अगर जीवन पर स्थायी प्रभाव डाल सकता है तो पहला उपहार क्या कम महत्व का विषय है। देर तक बहस होती रही पर कोई निश्चय न हो सका। उसी वक्त एक पारसी महिला एक नए फैशन की साड़ी पहने हुए मोटर पर निकल गई। मैकूलाल ने कहा, अगर ऐसी एक साड़ी ले लो तो वो जरूर खुश हो जाएं। कितना सूफियाना रंग है और वजह कितनी निराली, मेरी आंखों में तो जैसे बस गई। हाशिम की दुकान से ले लो, पच्चीस रुपये में आ जाएगी।
अमरकांत भी उस साड़ी पर मुग्ध हो रहा था। बधू ये साड़ी देखकर कितनी प्रसन्न होगी और उसके गोरे रंग पर ये कितनी खिलेगी। वह इसी कल्पना में मगन था। बोला, हाँ यार, पसंद तो मुझे भी है, लेकिन हाशिम की दुकान पर तो पिकेटिंग हो रही है। मैकू बोला, अगर पिकेटिंग हो रही है तो होने दो, खरीदने वाले खरीदते ही हैं, अपनी इच्छा है, जो चीज़ चाहते हैं खरीदते हैं, किसी के बाबा का क्या साझा है। अमरकांत ने क्षमा प्रार्थना के भाव से कहा, ये तो सत्य है, लेकिन मेरे लिए स्वयंसेवकों के बीच से दुकान में जाना संभव नहीं है। फिर तमाशाइयों की हरदम भीड़ भी तो लगी रहती है। मैकू ने मानो उसकी कायरता पर दया करके कहा, तो पीछे के द्वार से चले जाना, वहां पिकेटिंग नहीं होती, किसी देशी दुकान पर न मिल जाएगी, हाशिम की दुकान के सिवा और कहीं न मिलेगी। मैकू बोला। संध्या हो गई थी। अमीनाबाद में आकर्षण का उदय हो गया था। सूर्य की प्रतिभा विद्युत प्रकाश के बुलबुलों में अपनी स्मृति छोड़ गई थी। अमरकांत दबे पांव हाशिम की दुकान के सामने पहुंचा। स्वयंसेवकों का धरना भी था और तमाशाइयों की भीड़ भी। उसने दो तीन बार अंदर जाने के लिए कलेजा मजबूत किया, पर फुटपाथ तक जाते जाते हिम्मत ने जवाब दे दिया। मगर साड़ी लेना जरूरी था। वह उसकी आंखों में खूब खुब गई थी। वह उसके लिए पागल हो रहा था। आखिर उसने पिछवाड़े के द्वार से जाने का निश्चय किया। जाकर देखा, अभी तक वहां कोई वॉलंटियर न था। जल्दी से एक सपाटे में भीतर चला गया और 20-25 मिनट में उसी नमूने की एक साड़ी लेकर फिर उसी द्वार पर आया। पर इतनी ही देर में परिस्थिति बदल चुकी थी। तीन स्वयंसेवक आ पहुंचे थे। अमरकांत एक मिनट तक द्वार पर दुविधा में खड़ा रहा, फिर तीर की तरह निकल भागा और अंधाधुंध भागता चला गया। पर दुर्भाग्य की बात, एक बुढ़िया लाठी टेकती हुई चली आ रही थी। अमरकांत उससे टकरा गया। बुढ़िया नीचे गिर पड़ी और लगी गालियां देने। आंखों में चर्बी छा गई है क्या? देखकर क्यों नहीं चलते? ये जवानी ढह जाएगी, एक दिन जरूर देखना। अमरकांत के पांव आगे न जा सके। बुढ़िया को उठाया और उससे क्षमा मांग रहे थे कि तीनों स्वयंसेवकों ने पीछे से आकर उन्हें घेर लिया। एक स्वयंसेवक ने साड़ी के पैकेट पर हाथ रखते हुए कहा, बिल्लाती कपड़ा ले जाए का हुक्म नहीं ना, बुलायत हैं तो सुनत नहीं हो। दूसरा बोला, आप तो ऐसे भागे जैसे कोई चोर भागे। तीसरा बोला, हजारिन मनई पकड़ पकड़ी के जेहल में भरा जात, अहें देश में आग लगी है और इनका मन बिल्लाती माल से नहीं भरा। अमरकांत ने पैकेट को दोनों हाथों से मजबूत करके कहा, तुम लोग मुझे जाने दोगे या नहीं? पहले स्वयंसेवक ने पैकेट पर हाथ बढ़ाते हुए कहा, जाए कसन देई, बिलाती कपड़ा लेके तुम यहाँ से कबो नहीं जाए सकत हो। अमरकांत ने पैकेट को एक झटके से छुड़ाकर कहा, तुम मुझे हरगिज नहीं रोक सकते।
उन्होंने कदम आगे बढ़ाया, मगर दो स्वयंसेवक तुरंत उसके सामने लेट गए। अब बेचारे बड़ी मुश्किल में फंसे। जिस विपत्ति से बचना चाहते थे वह जबरदस्ती गले पड़ गई। एक मिनट में बीसों आदमी जमा हो गए। चारों तरफ से उन पर टिप्पणियां होने लगीं। कोई बोला, कोई जेंटलमैन मालूम होते हैं। दूसरा बोला, ये लोग अपने को शिक्षित कहते हैं, छी, इस दुकान पर से रोज दस पांच आदमी गिरफ्तार होते हैं, पर इनको इसकी क्या परवाह। कपड़ा छीन लो और कह दो जाकर पुलिस में रपट करें। अब बेचारे क्या करते, बेड़ियां सी पहने खड़े थे। कैसे गला छूटे इसका कोई उपाय न सूझता था। मैकूलाल पर क्रोध आ रहा था कि उसी ने ये रोग उनके सिर मढ़ा। उन्हें तो किसी सौगात की फिक्र ही न थी। आए वहां से कि सौगात ले लो। कुछ देर तक लोग टिप्पणियां ही करते रहे। फिर छीना झपट शुरू हुई। किसी ने सिर से टोपी उड़ा दी। उसकी तरफ लपके तो एक ने साड़ी का पैकेट हाथ से छीन लिया। फिर वो देखते ही देखते हाथों हाथ गायब हो गई। अमरकांत ने बिगड़कर कहा, मैं पुलिस में रिपोर्ट करता हूँ। एक आदमी ने कहा, हाँ हाँ जरूर जाओ और हम सभी को फांसी चढ़वा दो। सहसा एक युवती खद्दर की साड़ी पहने एक थैला लिए आ निकली। यहाँ ये हुड़दंग देखकर बोली, क्या मामला है? तुम लोग क्यों एक भले आदमी को दिख कर रहे हो? अमरकांत की जान में जान आई। उसके पास जाकर फरियाद करने लगे, ये लोग मेरे कपड़े छीनकर भाग गए हैं और उन्हें गायब भी कर दिया। मैं तो इसे डाका कहता हूँ, यह चोरी है। इसे न मैं सत्याग्रह कहता हूँ और न ही देश प्रेम। युवती ने दिलासा दिया, घबराइए नहीं, आपके कपड़े मिल जाएंगे, होंगे तो इन्हीं लोगों के पास। बताइए कैसे कपड़े थे? एक स्वयंसेवक बोला, बहन जी, इन्होंने हाशिम की दुकान से कपड़े लिए हैं। युवती बोली, किसी की भी दुकान से लिए हों, तुम्हें उनके हाथों से कपड़े छीनने का कोई अधिकार नहीं है। आपके कपड़े आपको वापस दिला दिए जाएंगे। बताइए कपड़े किसके पास हैं? एक क्षण में अमरकांत की साड़ी जैसे हाथों हाथ गई थी, वैसे ही हाथों हाथ वापस भी आ गई। जरा देर में भीड़ भी गायब हो गई, स्वयंसेवक भी चले गए। अमरकांत ने युवती को धन्यवाद देते हुए कहा, अगर आप इस समय न आई होती तो इन लोगों ने धोती तो गायब ही कर दी थी, शायद मेरी खबर भी ले लेते। युवती ने सरल भाव से कहा, जन संपत्ति का लिहाज तो सभी को करना पड़ता है, मगर आपने इस दुकान से कपड़े लिए ही क्यों? जब आप देख रहे हैं कि वहाँ हमारे ऊपर कितना अत्याचार हो रहा है, फिर भी आप ना माने। जो लोग समझकर भी नहीं समझते उन्हें कैसे कोई समझाए। और अमरकांत इस समय बहुत ज़्यादा लज्जित हो गए। अपने मित्रों में बैठकर जो स्वेच्छा के राग अलापा करते थे वह भूल गए। बोले, मैंने अपने लिए नहीं खरीदे हैं, एक महिला की फरमाइश थी इसलिए मजबूर था।
उन महिला को आपने समझाया नहीं? आप समझाती तो शायद समझ पाती, मेरे समझाने से तो न समझी। कभी अवसर मिला तो जरूर समझाने की चेष्टा करूंगी। पुरुषों की नकेल महिलाओं के हाथ में है। आप किस मोहल्ले में रहते हैं? सादगंज में। आपका शुभ नाम? अमरकांत। युवती ने तुरंत जरा सा घूंघट खींच लिया और सिर झुकाकर संकोच और स्नेह से सने स्वर में बोली, आपकी पत्नी तो आपके घर में नहीं है, उसने फरमाइश कैसे की फिर? अमरकांत ने चकित होकर पूछा, आप किस मोहल्ले में रहती हैं? घसियारी मंडी। आपका नाम सुखदा देवी तो नहीं है? हो सकता है, वैसे इस नाम की कई स्त्रियां हैं। आपके पिता का नाम ज्वाला दत्त जी हैं। हाँ, उस नाम के भी कई आदमी हो सकते हैं, युवती बोली। अमरकांत ने जेब से दिया सलाई निकाली और वहीं सुखदा के सामने उस साड़ी को जला दिया। सुखदा ने कहा, आप कल आएंगे? अमरकांत ने अवरुद्ध कंठ से कहा, नहीं सुखदा, जब तक इसका प्रायश्चित न कर लूंगा न आऊंगा। सुखदा कुछ और कहने जा रही थी कि अमरकांत तेजी से कदम आगे बढ़ाकर दूसरी तरफ चले गए। आज होली है, मगर आज़ादी के मतवालों के लिए न होली है न बसंत। हाशिम की दुकान पर आज भी पिकेटिंग हो रही है और तमाशाई आज भी जमा है। आज के स्वयंसेवकों में अमरकांत भी खड़े पिकेटिंग कर रहे हैं। उनकी देह पर खद्दर का कुर्ता है और खद्दर की धोती, हाथ में तिरंगा झंडा लिए खड़े हैं। एक और स्वयंसेवक ने कहा, पानीदारों को यूं बात लगती है, कल तुम क्या थे और आज क्या हो गए। सुखदा देवी ना आ जाती तो बड़ी मुश्किल होती। अमरकांत ने कहा, मैं उनके लिए तुम लोगों को धन्यवाद देता हूँ, नहीं मैं आज यहाँ ना होता। आज तुम्हें ना आना चाहिए था। सुखदा बहन तो कहती थी, मैं आज उन्हें ना जाने दूंगी। कल के अपमान के बाद अब मैं उन्हें मुंह दिखाने योग्य नहीं हूँ। जब वह रमणी होकर इतना कर सकती हैं तो हम तो हर तरह के कष्ट उठाने के लिए बने हैं, खासकर जब जब बाल बच्चों का भार सिर पर नहीं है। उसी वक्त तो पुलिस की लारी आई। एक सब इंस्पेक्टर उतरा और स्वयंसेवकों के पास आकर बोला, मैं तुम लोगों को गिरफ्तार करता हूँ। वंदे मातरम की ध्वनि हुई। तमाशाइयों में कुछ हलचल हुई। लोग दो दो कदम और आगे बढ़ाए। स्वयंसेवकों ने दर्शकों को प्रणाम किया और मुस्कुराते हुए लारी में जा बैठे। अमरकांत उनमें सबसे आगे थे। लारी अभी चलना ही चाहती थी कि सुखदा किसी तरफ से दौड़ी आई। उसके हाथ में एक पुष्पमाला थी। लॉरी का द्वार खुला, उसने ऊपर चढ़कर वह अमरकांत के गले में डाल दी। आंखों से इसने और गर्व की दो बूंदें टपक पड़ी। लारी चली गई। यही होली थी, यही होली का आनंद मिलन था। उसी वक्त तो सुखदा दुकान पर खड़ी होकर बोली, बिलायती कपड़े खरीदना और पहनना देशद्रोह है। तो दोस्तों, ये कहानी थी Munshi Premchand के द्वारा लिखी, जिसका नाम था होली का उपहार। कहानी आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगली किसी नई कहानी में।